Here is bad news रयो समाचार नेपाल सरकार संगा सम्मन दिछा एलो पर्धान अंत्री जी गोय को भीवार रोटहर को गोरुमा आयोजित एक कारक्रमा भोतिक पुरवादार तथा यात्यात मंत्री रिणू यादप को अव्यक्ति सुननु भयो की सुनना ब्यावनु भय कही छाई ने अब अता सुननु भयोला नी मंत्री यादप ले खुले आम नर्समहार को चेतावनी दिएगी छाई जनता समाजवादी पाठी की नेता समेत रहकी मंत्री यादपले जयात्यासरी कारेक्रमा जनमत्री का अध्यत है शीके रावत लाई आफुसंग टकर आये मारी न सकने चेतावनी तीं। तेती मातरी काहा होरा, उनले खुले आम गवर हत्य कांडा दोरी न सकने चेतावनी समय दीन। उख्त अभिवेक्ति ले अईले चौतर्फी आलोचना भईर हैको छे। सरकार कई मंत्री जस्तो जिम्मेवार बेक्ति ले खुले आम यस्तो गईर जिम्मेवार र अपरादिक अभिवेक्ति दीने मंत्री यादव लाई पदमुकत गरी कानूनी दायरमा लेऊना नागरिक समाज र विविन्न दल का नेताहुरले मागगर्दय आयका छे। पर शार्वजनिक रूपमाई मंत्री लेन यसरी नर्सम्फार मचाउने हत्या गरी दिने धमकी जिन्दा समेत सरकार भने सुनेको नसुनेजाई गर्रद वसुनुक लाजमर्द कुरोग। परधान मंत्री जिव याच्छनी दुहाजार अर्शेटी असोज नोग गते ततकालीन रथ्षय मंत्री सरत सिंग भंडारीले मदेश का जिल्ला नेपाल बाट अलगुन सकने बिवादिव अभिवेक्ति निदा राजिनामा दिये का थी। कानुन मंत्री शेरवादूर तामांग ले बंगला देश मा पन्ना जाने चेली हरुले सर्टिफिकेट पाहुना का लागी शरीर सुम्पनु परेको भंडे अभिवेक्ति दिये पची राजिनामा गरेका थी। तर मंत्री यादब ले खुले आम नर्षमहार मचावने धंकी दिदात तपाई परदान मंत्री मोण हुना रुँछ। ग्रिहा मंत्री ले मंत्री यादब को अभिवेक्ति सर्कार को नोटिस मा रहेको बताय पनी कारवाई बारे केई बोले का सहिए। कि सभाई भंधा पहिला सम्मिधान रच विदी को पालरा सरकार ले ने गरूपर ने वह जर 상황 मंत्री को अभिवेक्ति कानून रच विदी सम्मध हुन पर ने वह जर समिधान रच कानून सesar का मंत्रayı रुड़ा न लागण ने हूना